नमस्कार दोस्तों, reet शिक्षक भर्ती 2020 शिक्षा मनोविज्ञान के 2000 प्रश्नों की इस टेस्ट श्रृंखला में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज पार्ट नंबर 22 है और इससे पहले के 21 पार्ट यदि आपने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कंटिन्यू लिंक मिलेगा, वहां से आप ज़रूर देख लें। 11th और 12th की किताबों का पूरा निचोड़ आपको इनमें मिलता है। तो चलिए दोस्तों आज की टेस्ट श्रृंखला शुरू करते हैं। और दोस्तों आपको बता के जाना है लास्ट में कि 30 में से आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं और लास्ट में आपसे दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, आलपोर्ट तथा आइजेंक ने अपनी परिभाषा में सर्वाधिक बल डाला है व्यक्तित्व के बाहरी गुणों पर, व्यक्तित्व के आंतरिक व बाहरी गुणों दोनों पर, व्यक्तित्व के केवल आंतरिक गुणों पर या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, व्यक्तित्व के आंतरिक व बाहरी दोनों गुणों पर। ठीक है, नेक्स्ट है, पर्सनैलिटी शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से बना है? परसोना, परसेना, परसोनिक या परसीनिया। तो प्यारे साथियों ये बना है परसोना से। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा, रमेश एक दुबला पतला लंबे कद का व्यक्ति है जो सपनों की दुनिया में खोया रहता है। रमेश के यह गुण निम्न में से किस प्रकार के व्यक्तित्व के अंतर्गत आएंगे? स्थूलकाय, पुष्टकाय, विशालकाय या कृशकाय। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर डी ऑप्शन आएगा, कृशकाय। अगला है, निम्न में से कौन सा प्रकार सेल्डन के व्यक्तित्व सिद्धांत में शामिल नहीं है? प्यारे साथियों ऑप्शन है गोलाकार यानी एंडोमार्फी, आयताकार यानी मिसोमार्फी, लंबाकार यानी एक्टोमार्फी और चौककार यानी एस्टोमार्फी। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा डी ऑप्शन। सेल्डन ने तीन ही शील गुण बताए थे। कौन कौन से बताए थे? गोलाकार, आयताकार, लंबाकार। आपको इंग्लिश में मोस्ट इंपॉर्टेंटली याद रखना है एंडोमार्फी, मिसोमार्फी और एक्टोमार्फी। ठीक है प्यारे साथियों, नेक्स्ट है, दीपक शरीर से हष्टपुष्ट है तथा जोखिम भरे कार्य में उसे अच्छा लगता है, ऐसे व्यक्तियों को कहा जाएगा गोलाकार, आयताकार, लंबाकार या स्थूलकार। तो प्यारे साथियों पांचवें का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आयताकार, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, व्यक्तित्व को अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और अभ्यमुखी उभयमुखी श्रेणी में किसने विभक्त किया है? एडलर, गिलफोर्ड, फ्राइड या युंग। तो प्यारे साथियों ये जो वर्गीकरण है ये युंग का वर्गीकरण है। ठीक है, इन्होंने तीन बताए हैं, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। अगला है, राजीव एक खुश मिजाज तथा मिलनसार व्यक्ति है, परंतु उसकी प्रवृत्ति रूढ़िवादी तथा अकेलापन पसंद नहीं है, ऐसे व्यक्ति कहलाते हैं अंतर्मुखी, बहिर्मुखी, उभयमुखी या स्नायु विकृति स्थिरता। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, बहिर्मुखी। अगला है, भगत सिंह अपने देशभक्ति के जज्बे के लिए विश्वविख्यात है। उनके इस देशभक्ति के जज्बे को रखा जा सकता है कर्मशील, भावुक, समर्पित या विचारशील। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा, कर्मशील। अगला है, एक नवजात शिशु में मूल प्रवृत्तियां पाई जाती है, अहम प्रवृत्ति, परा अहम प्रवृत्ति, इड प्रवृत्ति या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, इड पाया जाता है। अगला है, व्यक्ति को सामाजिक प्राणी बनाए रखने तथा नैतिकता में बांधे रखने का कार्य करता है परा अहम, अहम, इड या चेतन। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, परा अहम। अगला है, यौन मूल प्रवृत्ति के ऊर्जा बल को क्या कहा जाता है? थैनाटोस, इरोस, लिबिडो या ए व बी दोनों। तो प्यारे साथियों फ्राइड ने इसे क्या कहा था? लिबिडो कहा था। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 11वें का। 12वां है, लिखने की भूल, बोलने की भूल, वस्तुओं को गलत स्थान पर रखने की भूल इत्यादि को फ्राइड ने किस मन से संबंधित माना है? चेतन, अचेतन, अर्ध चेतन या ईगो। तो प्यारे साथियों इसे फ्राइड ने अर्ध चेतन में माना है। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। व्यक्तित्व के विश्लेषणात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? एडलर, युंग, केरन, हार्नी या वांडुरा। तो इसका राइट आंसर प्यारे साथियों बी ऑप्शन होगा। मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत पूछे तो फ्राइड, और केवल विश्लेषणात्मक सिद्धांत पूछे तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? युंग आएगा। ठीक है। अगला है, फ्राइड व्यक्तित्व की मौलिक इकाई मानते हैं किसे? मूल प्रवृत्ति, चित्त प्रवृत्ति, चेतन या लिबिडो। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा, लिबिडो को मानते हैं। अगला है, वास्तविक सिद्धांत संबंधित है इड से, सुपर ईगो से, ईगो से या चेतन से यानी कॉन्शियस से। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा ईगो से। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। मित्रों वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी से लाइक कर दीजिए। 16वें प्रश्न पर हम हैं, जिन व्यक्तियों का शरीर मोटा, कद नाटा तथा चित्त आराम पसंद होता है उसे रखा जाता है स्थूल काय, पुष्ट काय, कृश काय या मिश्रित काय। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्थूल काय, ऑप्शन नंबर ए। 17वां क्वेश्चन करते हैं, राम सफल होना चाहता है तथा श्रेष्ठता के स्तर को प्राप्त करना चाहता है, वह अभिप्रेरित है शक्ति आवश्यकता से, उपलब्धि आवश्यकता से, अनुमोदन आवश्यकता से या संबंधन आवश्यकता से। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर बी ऑप्शन होगा आपके। अगला है मेरे दोस्तों, हरमन रोर्सा एक जर्मन मनोवैज्ञानिक थे, स्विस मनोवैज्ञानिक थे, अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे या यूरोपीय मनोवैज्ञानिक थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्विस मनोवैज्ञानिक थे, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। 19वें क्वेश्चन पर हम आगे मेरे प्यारे साथियों, गर्मजोशी, मिलनसारिता, निश्चयात्मकता, सक्रियता, उत्तेजना की तलाश और धनात्मक मनोभाव पाए जाते हैं किसमें? अंतर्मुखी, बहिर्मुखी, मनस्ताप प्रवृत्ति या प्रतिरक्षा तंत्र में। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, बहिर्मुखी में। नेक्स्ट है मेरे दोस्तों 20वां क्वेश्चन, विचार, प्रेरणाएं, आवेग व इच्छाएं जो व्यक्ति के सामान्य चेतना से परे रहती है, व्यक्तित्व के किस भाग का निर्माण करती है? अर्धचेतन, चेतन, अचेतन या सभी। तो प्यारे दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अचेतन, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। दोस्तों अगला 21वां क्वेश्चन है, एक लड़के का अपनी मां से कामुक लगाव, आकर्षण तथा पिता का स्थान लेने की इच्छा को क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रा, स्ववास्तविकरण, एनिमस या ओडिपस। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है, ओडिपस। अगला है, व्यक्तित्व का वह अंश जो नैतिकता के विषय में माता पिता के तथा सामाजिक मानकों को समाविष्ट करता है वह है पराहम, अहम, इदम या इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा पराअहम। 23वां क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, ध्यान से पढ़ना। पहला है पराअहम सामाजिक अपेक्षाओं तथा आदर्शों का प्रतिनिधित्व करता है। दूसरा है अहम का विकास इदम से होता है। तीसरा है इदम का उद्देश्य किसी भी तरह से आवश्यकता की संतुष्टि करना होता है। और चौथा है इदम अहम पराअहम का कोई संबंध नहीं है। तो प्यारे साथियों यही गलत है, इन तीनों में संबंध होता है, ये नहीं होता है। तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। 24वां, एक शिक्षक का व्यक्तित्व होता है अंतर्मुखी, बहिर्मुखी, उभयमुखी या कोई नहीं। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर होगा 24वें का हो जाएगा बी, बहिर्मुखी होता है, ठीक है। अगला है एक लेखक का व्यक्तित्व होता है बहिर्मुखी, अंतर्मुखी, उभयमुखी या शून्यमुखी। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अंतर्मुखी, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। सेल्डन ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया है 4 भागों में, 2 भागों में, 3 भागों में या 6 भागों में। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था सेल्डन को 3 भागों में बांटा था। सी ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्यारे साथियों 27वें प्रश्न पे आ गए हैं। स्प्रेंगर के अनुसार एक मूर्तिकार का व्यक्तित्व होता है सामाजिक, धार्मिक, सैद्धांतिक या सौंदर्यात्मक। तो प्यारे साथियों ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इसका जो राइट आंसर है वो डी ऑप्शन होगा आपके, सौंदर्यात्मक। अगला है 28वां, एक व्यक्ति प्रत्येक स्थिति के भीतर तक जाकर विश्लेषण करता है, वह थॉर्नडाइक के निम्न भेद में से है: प्रत्यक्ष विचारक, सूक्ष्म विचारक, स्थूल विचारक या तटस्थ विचारक। तो प्यारे साथियों वो स्थूल सूक्ष्म विचारक करता है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 29वां क्वेश्चन है, एक व्यक्ति यह निश्चित नहीं कर पाता कि द्वितीय श्रेणी परीक्षा व तृतीय श्रेणी परीक्षा में श्रेष्ठ कौन सी है, भारतीय दृष्टिकोण से ऐसा व्यक्तित्व किसमें आएगा? रजोगुणी, तमोगुणी, सतोगुणी या कर्मगुणी। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा, रजोगुणी। अगला है, किसी व्यक्ति को यह समाचार प्राप्त होता है कि उसके पिता अब कुछ दिन ही दुनिया में शेष रहने वाले हैं। पिता की मृत्यु से पूर्व यह व्यक्ति स्वयं आत्महत्या कर लेता है। आधुनिक दृष्टिकोण से उसे रखा जाएगा कर्मशील, भावुक, विचारशील या मनस्तापी। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बी ऑप्शन, भावुक। तो दोस्तों ये 30 क्वेश्चन आज के थे, 30 में से आपके कितने सही हुए हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अब चलिए आपसे 2 क्वेश्चन पूछने की बारी है। कल मैंने पूछा था कि वहाँ पर शोधन वाला वो पूछा था तो उसमें शोधन आएगा, ठीक है। कई लोग दमन बता रहे हैं किशोरावस्था में, ठीक है, तो शोधन करना है, दमन नहीं करना है, इच्छाओं का शोधन करेंगे, ठीक है। और दूसरा वैचारिक क्रियावस्था पूछी थी तो उसका राइट आंसर बाल्यावस्था है। चलिए आज के दो क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिए। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि शिक्षक, मैं लिख देता हूँ, शिक्षक शिक्षण प्रक्रिया का कौन सा चर है? शिक्षक शिक्षण प्रक्रिया का कौन सा चर है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से है। क्वेश्चन सुन लिया, शिक्षक शिक्षण प्रक्रिया का कौन सा चर है? पहला ऑप्शन आपका है स्वतंत्र चर, दूसरा आपका आश्रित चर, तीसरा आपका मध्यस्थ चर और चौथा है उपयुक्त सभी। तो दोस्तों शिक्षक जो है शिक्षण प्रक्रिया का कौन सा चर है? स्वतंत्र है, आश्रित है, मध्यस्थ है या उपयुक्त सभी है? ये पहला क्वेश्चन है। आज का दूसरा क्वेश्चन है कि विलियम मैकडूगल, नाम सुना होगा, आया था अपने बीच में कहीं, विलियम मैकडूगल ने कितनी मूल प्रवृत्तियां बताई है? कितनी मूल प्रवृत्तियां बताई है? आपको दोनों के कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। पहला था शिक्षक शिक्षण प्रक्रिया का कौन सा चर है? स्वतंत्र है, आश्रित है, मध्यस्थ है या उपयुक्त सभी है। और दूसरा था विलियम मैकडूगल ने कितनी मूल प्रवृत्तियां प्रतिपादित की है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी सही कमेंट करेंगे और दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे। अपनी 2000 प्रश्नों की जो test series है वो लगातार सुबह 7 बजे चलती रहेगी। दोस्तों मिलते हैं एक नए सेशन में कल नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।